नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको Cannon g3000 के इंक प्रॉब्लम के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आपके पास कैनन का जी सीरीज का कोई भी प्रिंटर है जिसमें इंक प्रॉब्लम आ गई, मतलब जो कार्टिज में इंक जाती है पाइप के द्वारा, पाइप में इंक कोई कारण से खाली हो गई है, तो उसमें कैसे फिर से इंक को भरेंगे, तो उसके बारे में आपको डिटेल से मैं बताता हूँ। स्टेप बाय स्टेप आप इसी वीडियो के अनुसार करते जाइए, आपका पाइप में इंक आ जाएगी। इसके लिए पहले हमें प्रिंटर को कंप्यूटर से कनेक्ट करना होगा और कंप्यूटर में डिवाइस ऑफ प्रिंटर को ओपन करना होगा। डिवाइस ऑफ प्रिंटर आपको कई जगह से मिल सकता है, कंट्रोल पैनल से भी मिल सकता है। मैं यहाँ पे कंट्रोल पैनल से आपको खोल के दिखाता हूँ। ये मेरा कंट्रोल पैनल है, इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर देखिए कि जो हार्डवेयर और साउंड दिखा रहा है, इसी के अंदर आपको डिवाइस ऑफ प्रिंटर का ऑप्शन दिख रहा है। इसे ओपन करते हैं। ये मेरा डिवाइस ऑफ प्रिंटर का मेनू खुल गया है और देखिए यहाँ पे जितने भी प्रिंटर है मेरे पास वो कनेक्टेड है और यहाँ पे ये Cannon G3000 सीरीज का जो प्रिंटर है वो भी आपको इंस्टॉल दिख रहा है। तो इसका पहले हमको मैनेजमेंट में जाना होगा। मैनेजमेंट में जाने के लिए पहले इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट में ऑप्शन दिख रहा है प्रिंटर मैनेजमेंट, ये डिस्प्ले प्रिंटर प्रॉपर्टीज, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए यहाँ पर कई टैब आए हुई है। ये जो लास्ट में टैब है मेंटेनेंस, इससे ही हमें इसमें काम करनी है। इसे क्लिक करते हैं। यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए हैं जो प्रिंटर को मैनेज करने के लिए काम आता है। यहाँ पर एक देखिए, यहाँ थर्ड ऑप्शन में जो System Cleaning दिख रहा है, इसी ऑप्शन के द्वारा हम इसमें इंक को भरेंगे। तो मैं इसे क्लिक करता हूँ। ये जो फर्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, इसको ही सिलेक्ट करके एग्जीक्यूट कर देना है। ये बता रहा है कि जब तक हम सिस्टम को क्लीन कर रहे हैं कोई अदर प्रोग्राम या ऑपरेशन इसमें ना डाले। तो इसको ओके करते हैं। प्रिंटर चेक पैटर्न वगैरह भी क्लिक कर देते हैं, ओके। अब देखिए जब मैंने यहाँ किया तो ये प्रिंटर मेरा वर्किंग कंडीशन में आ गया है और साथ-साथ कुछ आवाज़ें हो रही है जो इसमें रिफिलिंग का काम कर रही है। नॉर्मली इसमें 6 से 7 मिनट लगता है। जिस देखिए यहाँ कंप्यूटर में भी जो साइड में नीचे में एक जो विंडो बना हुआ वहाँ भी लिख रहा है प्लीज वेट। तो हम लोग को वेट करना होगा 6 से 7 मिनट तक। तो इसे तेज़ी से करके हम लोग नेक्स्ट स्टेप में पहुँचते हैं।
लगभग सात मिनट हो गई है, हमें लगता है कि काम पूरा होने वाला है। देखिए जो कंप्यूटर में नीचे में साइड में जो विंडो था वहाँ पर प्रिंटिंग लिखा रहा है और ये देखिए प्रिंटर में भी पेज को ये अपने अंदर ले लिया है, जो कुछ प्रिंट करने वाला है, जो आपको दिखाएगा ये काम हो गया है। ये देखिए ये टेस्ट प्रिंट टाइप का ही है, जिसमें आपको दिखा दिया कि इंक पूरी भर गई है। अभी मैं इसे खोल के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ जो पाइप दिख रहा है इसमें इंक पूरी तरह भर गई है। ये अब आप वर्किंग कंडीशन में आपका प्रिंटर आ गया, यानी आपकी समस्या सॉल्व हो चुकी है। धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको इस वीडियो से आपके प्रॉब्लम को हल हो जाती है तो कमेंट में हमें ज़रूर बताएं, या कोई समस्या हो तो उसको भी आप पूछ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर हमारे सब्सक्राइबर हैं तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए फैक्ट के साथ।